हेलो दोस्तों, welcome to my channel Rashmi's collection. आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक ऐसा नाश्ता सुबह के लिए जो कि सिर्फ पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। सुपर फास्ट नाश्ता जो कि super tasty and super healthy होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए सूजी, रोस्टेड पीनट्स, टमाटो, अनियन, मिर्च, कुछ टुकड़े काजू के और कुछ गरी के लंबे लंबे कटे हुए कुछ टुकड़े। अब हम यहाँ पर सारे चीज़ों को चॉप कर लेते हैं, टमाटो, अनियन, मिर्च। अब हम कढ़ाई गरम करते हैं और इसमें डालते हैं देसी घी, दो टेबल स्पून लगभग। उसके बाद इसमें हम डालते हैं राई, फिर इसमें हम डालते हैं अपने बारीक कटे हुए अनियन। अब अनियन डाल के थोड़ा सा मिलाते हैं। उसके बाद इसमें हम अपने जो रोस्टेड पीनट्स हैं वो डाल देते हैं। ध्यान रहे कि आपका पीनट रोस्टेड होना चाहिए। अगर आपने रोस्ट करके नहीं रखा है तो आप पहले पीनट को डालिए, उसके बाद अनियन को डालिए। इसके बाद हम एक के बाद एक सारी चीज़ों को डालते हैं, अपने काजू, गरी, उसके बाद उसमें हरी मिर्च डालते हैं और उसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। उसके बाद इसमें हम अपना सूजी डाल देते हैं और उसको अच्छे से मिक्स करते हैं और थोड़ा सा सुनहरा होने तक भूनते हैं। मैंने सूजी को पहले से भून करके नहीं रखा है, इसी टाइम में इसको हम एक से दो मिनट के लिए भून लेते हैं। उसके बाद इसमें अब हम अपना टमाटर जो कि बारीक कटा हुआ था उसको डालते हैं, करी पत्ता डालते हैं और उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर हमको टमाटर को एकदम से गलाना नहीं था, इसलिए हमने उसको बाद में डाला ताकि उसकी पीसेस देखते रहें उपमा में। इसके बाद इसमें हम नमक डाल देते हैं और उसको अच्छे से मिला लेते हैं। अगर आप इसको और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप इसमें पास्ता मसाला या फिर मैगी मसाला भी डाल सकते हैं, उससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। इस कर लेते हैं। Thanks for watching.